Hello friends, welcome to Shikha's garden. और आज की वीडियो में मैं फिर से लेके आई हूँ आपके लिए एक छोटी सी ट्रिक जो हो सकता है आपके लिए हेल्पफुल हो और आपके काम को इजी बना दे। देखिए, मैंने हमेशा ये बताया है कि आप जो भी है ट्रॉपिकल या हार्डी, उनको होल वाले या बिना होल वाले दोनों ही पॉट में लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, एक होल वाला पॉट मैंने लिया था ताविकन के लिए। अब होल वाला पॉट लेने का फ़ायदा ये होता है कि जब रूट बाउंड होती है तो भी आपका प्लांट सफोकेट नहीं होता। नीचे के होल से ये जो रूट्स हैं, ओवरग्रोन लूट जो रूट्स हैं वो बाहर आ गई हैं। अब ऐसी कंडीशन में एक तो ये आप कर सकते हैं, अगर आपका प्लांट फ्लावरिंग कर चुका है, फ्लावरिंग के राउंड कंप्लीट कर चुका है, तो आप इसको रिपोर्ट कर लीजिए। और अगर आप रिपोर्ट नहीं करना चाहते हैं तो भी एक ट्रिक मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि ये इसका आउटर पॉट है, तो अब आप इसको रिपोर्ट नहीं करना चाहते हैं तो आप आउटर पॉट का पूरा पानी खाली कीजिए, आउटर पॉट में नीचे कंपोस्ट की लेयर बिछाइए, फिर सॉइल रखिए, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे आप प्लांट करते हैं अपने किसी भी प्लांट को, जो सॉइल में लेयरिंग में हम डालते हैं उसी तरीके से, और सिंपली इस पॉट को रख दीजिए उसके ऊपर। तो जो होल के नीचे से रूट्स ली निकल चुकी हैं वो इस पॉट का तो पूरा न्यूट्रिशन ले चुकी हैं। फिर क्या होगा, वो जो नीचे आपने डाला है उससे न्यूट्रिशन लेना स्टार्ट करेंगी, तो इससे जो है वो आपका साइकिल जो है वो बढ़ जाएगा, रिपोर्टिंग के टाइमिंग में इंक्रीमेंट हो जाएगा। और जैसे इतना बड़ा पॉट है तो देखिए यहाँ पर भी रूट उस इसमें ज़्यादा अच्छे से पता चल रहा है, ये देखिए यहाँ पर भी रूट्स निकल चुकी हैं। तो इतने बड़े आउटर पॉट में ये दो इनर पॉट आप ऐसे रख सकते हैं उसी तरीके से, अगर आपको रिपोर्ट नहीं करना है तो। लेकिन ये टेम्परेरी है सॉल्यूशन, एक समय के बाद आपको रिपोर्ट तो करना ही पड़ेगा, मतलब आप उसका साइकिल जो है वो बढ़ा सकते हैं। तो ये होता है रिपोर्ट करने का आ, मतलब अगर आपने रिपोर्ट नहीं करना चाहते हैं अपने छोटे से इनर पॉट को, आपके पास टाइम नहीं है जो भी, तो फिर आप ये तरीका कर सकते हैं। तो ये एक छोटी सी ट्रिक है, आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं और यूज़ करके देखिएगा। मैंने किया था कुछ प्लांट्स में, मुझे रिज़ल्ट मिले थे, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं इनको रिपोर्ट इसलिए कर लेती हूँ क्योंकि मुझे ट्यूबर्स निकालने होते हैं। तो फ्रेंड्स, होपफुली आपके लिए ये वीडियो जो है वो मददगार होगा। चैनल को लाइक कीजिए और वीडियोस को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सॉरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को शेयर भी कीजिए ताकि नए लोग भी जुड़ सकें एक्वा गार्डनिंग से और जो कर रहे हैं उनको कुछ मदद मिल सके। तो फिर से मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy gardening.